Hello and welcome to the studio traders. ICICI bank को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। कल हमने एनसीसी को ट्रेड किया था। एनसीसी के अंदर हमारा कल स्टॉप लॉस चला गया था। हालांकि पूरे स्टॉप लॉस हिट होने से पहले ही हमने वहां से अपनी एग्जिट मार दी थी, बिकॉज रेंज के अंदर प्राइस हमारा दो बजकर तीस मिनट के बाद से मूवमेंट करने लगा था एंड इसके अंदर वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट होने लग गए थे। सो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट क्योंकि हमारी रेंज के अंदर होने लग गए थे, इस वजह से हमने यहाँ से अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर दिया। एक दूसरा बड़ा रीज़न था कि जितनी मूवमेंट रेंज के अंदर हो रहे थे वो दो बजकर तीस मिनट के बाद हो रहे थे, क्योंकि तीन बजने में ज़्यादा समय बचा नहीं था एंड आधे घंटे में कोई यहाँ पर <laughs> मिरेकल नहीं होने वाला था कि प्राइस एक या दो ही कैंडल में हमको हमारा टारगेट दे दे। इस वजह से हमने यहाँ से अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर दिया। हालांकि स्क्वायर ऑफ कर देने के बाद में पूरी तरह से हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। अगर रुकते तो स्टॉप लॉस चला जाता। स्टॉप लॉस जाता उस बात को कुछ ऐसा कोई बहुत बड़ा रिग्रेट नहीं या फिर हमें बुरा नहीं लगता। लेकिन हाँ, कल हमने अपने रूल्स को ब्रेक किया, उसके पीछे का रीज़न भी, भी हमने बताया कि काफ़ी दिन मतलब लाइक हमने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, यहाँ की अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, एक बड़ी सी कैंडल ये वाली बनी और पूरे दिन प्राइस हमारा साइडवे रहा। दूसरा, आज हम आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड कर रहे हैं। किस तरह से हमने आज का अपना स्टॉक सिलेक्शन किया है, हमारा entry point, stop loss point, target point, एक ही स्टॉक में कितनी तरह से हम लोग अपनी एंट्री ले सकते हैं, हमारी एंट्री के कंफर्मेशंस कौन कौन से हो सकते हैं, इस एक चीज़ को बहुत इत्मीनान के साथ और बहुत कॉन्सेंट्रेट होकर के समझने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोस बनाने में, आप लोगों तक पहुंचाने में। सो जिस तरह के रिस्पॉन्स की उम्मीद हमें आप तरफ, आपकी तरफ से होती है उस तरह का मिलता नहीं है। कुछ अगर क्वेश्चन होता है, कुछ सजेशन होता है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स एंड आगे बढ़ते हैं। सो आईसीआईसीआई बैंक के अंदर देखिए जो अपनी पोजीशन चल रही नाइन हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ में ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था। और लेते हैं सो ऑर्डर बुक में देखिए नाइन हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया eight seven zero point double five पर। सारी क्वांटिटी जो हमारी एग्जीक्यूट हुई वो भी eight seven zero point double five पर हो गई। स्टॉप लॉस eight seven three point three zero का हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं एंड कोई बहुत बड़ा मूव अभी नहीं हुआ है क्योंकि जो प्रॉफिट अपना चल रहा है टू थाउजेंड के अराउंड का अपना प्रॉफिट चल रहा है। अब चलते हैं वापस से चार्ट्स के ऊपर एंड यहाँ पर एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली चीज़ तो देखिए, काफ़ी कॉमन प्राइस एक्शन है।
Day time frame.
मोस्ट ऑफ द स्टॉक में आपको बहुत बार इस तरह के प्राइस एक्शन देखने को मिलेंगे। एक कैंडल हमारी ये वाली बनती है जो कि मेरी मास्टर कैंडल है और आज के लिए हमने इस कैंडल को अपनी रेफरेंस कैंडल माना है। अब यहाँ पर हुआ क्या है, वॉल्यूम्स के काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट हुए। ये हमारी जो पॉजिटिव कैंडल थी, मार्केट ने डाउन ट्रेंड में एक पॉजिटिव कैंडल फॉर्म की। जब से ये पॉजिटिव कैंडल फॉर्म हुई है सपोर्ट पर प्राइस ने इसका लो ब्रेक नहीं किया है। हालांकि हर बार कोशिश हुई है कि मार्केट इसका हाई ब्रेक कर दे, बट प्राइस अभी भी हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है। सबसे पहली चीज़। दूसरा ध्यान देने वाली बात क्या है कि प्राइस हमारा जब डाउन ट्रेंड में कॉन्टिन्यूटी के साथ गिर रहा था तो इसने एक सपोर्ट एरिया बनाया एंड ये जो वॉल्यूम इंक्रीज हुई ये भी हमारे सपोर्ट पर ही इंक्रीज हुई थी, मतलब कि ये वाली जो कैंडल फॉर्म हुई थी, मतलब सपोर्ट पर एक हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस ने सस्टेनेबिलिटी दिखाई हम लोगों को, प्राइस वहां पर सस्टेन हुआ। इसके बाद में प्राइस ने दो बार इस रेंज के बाहर निकलने की कोशिश की, बट हर बार फेल ब्रेकआउट के साथ में मार्केट नीचे की तरफ गिर जाती है। एक बार गैप अप हुई मार्केट, गैप अप होने के बाद वापस से प्राइस हमारा नीचे गिर जाता है और एक बार अप साइड में जाते जाते प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर जाता है। इससे एक चीज़ ये क्लियर होती है कि जिस रेंज के अंदर मार्केट रुकी हुई है वो रेंज कहीं ना कहीं काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेंज है। ये वाला जो काम पिछले कई दिनों से नहीं हुआ था, आज इसने यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग दिखा दी, वो भी हाई वॉल्यूम के साथ। अभी हमने बोला ना आपसे, ये स्टॉक देखिए हमने सिलेक्ट कैसे किया, आपको दिखाते हैं। फटाफट स्टॉक स्क्रीनर पर आकर के, सो यहाँ पर आपको एन कॉलम में जाकर के जेड टू ए कर देना है। प्री मार्केट ओपनिंग सेशन में जिन भी स्टॉक्स के अंदर वॉल्यूम के ब्रेकआउट होते हैं वो यहाँ पर आ जाते हैं। आईसीआईसीआई बैंक हमने यहीं से उठाया। दूसरा एक बहुत बड़ा रीज़न है, आईसीआईसीआई बैंक मेरी परमानेंट वॉच लिस्ट के अंदर ऐड रहता है। आईसीआईसीआई बैंक ये देखिए, ये हमेशा मेरी वॉच लिस्ट में ऐड है, हम इसको रोज़ देखते हैं। आईसीआईसीआई हो गया, एक्सिस हो गया, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, एस्कॉर्ट वगैरह, ये हमारे फेवरेट स्टॉक्स हैं, हम इनको रोज़ देखते हैं। और दूसरा एक बड़ी चीज़ हो गई कि आईसीआईसीआई बैंक हमारा उस स्कैनर में भी आ गया। सो ये बड़ा रीज़न था स्टॉक को सिलेक्ट करने का, क्योंकि हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने हमारे एक रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर के ओपनिंग दी है। यहाँ से क्या करना चाहिए, अभी हम लोग सिर्फ डे टाइम फ्रेम पर, लोअर टाइम फ्रेम पर नहीं गए। अगर लोअर टाइम फ्रेम पर जाना है तो आज की डेट के लोअर टाइम फ्रेम के प्राइस एक्शंस को हमें रीड करना होगा, और अगर डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग करनी तो वो रीडिंग हमें कल की, और अगर डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग करनी तो वो हमें कल की कैंडल से ही करनी होगी। आज की डे टाइम फ्रेम की कैंडल क्योंकि अभी तक फॉर्म नहीं हुई है, इस वजह से हम उसके अंदर कर भी नहीं सकते, इसलिए आज की रीडिंग हमें लोअर टाइम फ्रेम पर ही करनी होगी। तो कल तक की तो कल तक की डे टाइम फ्रेम की रीडिंग से हमें ये समझ में आता है कि प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, यहाँ पर हाई वॉल्यूम कैंडल है और प्राइस इस रेंज के बाहर नहीं निकल पा रहा है। आज लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखा दी है। अब अगर प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है तो प्राइस को इस रेंज के ऊपर निकल के जाना चाहिए। अपोजिट सोचिए बिल्कुल, अगर सेल करना है तो मन में ये सोचिए कि प्राइस को अगर बाई होना है तो वो किस तरह का मूवमेंट दिखाएगा। क्लियर ना? अब लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं, इससे पहले चलिए चलते हैं हम लोग डे टाइम फ्रेम पर। डे टाइम फ्रेम पर देखिए सारी मार्किंग्स को हम लोग डिलीट कर देते हैं। अभी यहाँ से जितनी मार्किंग है सबको रिमूव कर देते हैं। अब देखिए प्राइस को पढ़िए, एक कैंडल हमारी ये बनती है ब्लैक वाली कैंडल, एक ये और एक ये। यहाँ पर सबसे लास्ट जो बड़ी कैंडल बनती है जिस रेंज के अंदर मार्केट रुकी हुई है वो ये ब्लैक वाली कैंडल है। बट आप देखोगे कि यहाँ पर इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर वॉल्यूम को ऑन कर लेते हैं, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए हैं और प्राइस हमारा नीचे तो गिरा है बट इसके अंदर वॉल्यूम्स लेस हो रही हैं, वॉल्यूम्स लेस हो रही हैं, वॉल्यूम्स गिर रहे हैं और प्राइस भी हमारा नीचे की दिशा में आ रहा है। ये डाइवर्जन एक तरह से बोला जाता है, बट कॉमन लैंग्वेज में हम लोग इसको डाइवर्जन बोलते हैं। अदरवाइज यहाँ पर हमें प्राइस के कुछ मूवमेंट्स को लेना पड़ता है, प्राइस की कंफर्मेशंस लेनी पड़ती है, या फिर डाइवर्जन के भ्रम में एक रिटेलर को यहाँ पर ट्रैप करने की कोशिश की जा रही है। इसको समझिएगा, देखिए सब कुछ चार्ट पर हो रहा है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है और आपकी ऑब्जर्वेशन कितनी स्ट्रॉन्ग और ओपन ऑब्जर्वेशन है, इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब देखिए यहाँ से आप रीडिंग करिए मार्केट में, ये एक ब्लैक कैंडल बनती है। अभी तक मार्केट देखिए इस ब्लैक वाली कैंडल के बाहर नहीं निकल पाई है। अब जो हाई वॉल्यूम वाली कैंडल है, ग्रीन वाली कैंडल, आप इसका लो मार्क कर लो। देखिए यहाँ पर मार्केट करके इस ग्रीन वाली कैंडल के बाहर देखिए मार्केट ने जाने की कोशिश की, बट हर बार फेल, यहाँ भी फेल, और पिछले तीन दिन से मार्केट उसी रेंज के अंदर ट्रेवल कर, समझ पा रहे हैं ना। आज जो मूवमेंट हुआ है वो मूवमेंट आज से पहले लगभग वन वीक बैक में भी अगर हम लोग देखते हैं तो नहीं हुआ है, क्योंकि हमारी रेंज के बाहर मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई है। अगर ये स्ट्रांग है तो फिर उसको अप साइड की तरफ निकल जाना चाहिए। हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल का हाई ब्रेक करके प्राइस को ऊपर की दिशा में मूव दिखाना चाहिए, मतलब 880 या 885 के पास में जाना होगा। इतनी चीज़ क्लियर कि वापस प्राइस हमारे इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है, जबकि मॉर्निंग में हाई वॉल्यूम के साथ में इसको ब्रेकआउट किया था। अब ये जो वॉल्यूम आई है आप देखोगे पिछले कई दिनों से ज़्यादा की वॉल्यूम है ये वाली वॉल्यूम। अब यहाँ पर देखिए इतनी बड़ी वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस के अंदर रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, और यहाँ से प्राइस क्या कर रही है, मूव्स को डाउन साइड की तरफ शिफ्ट कर रही है। एक हाई लगता है, अगेन ये एक लो लगा, अगेन देखिए एक हाई लगा और फिर से यहाँ पर लो लग गया, हाई लगा एंड यहाँ पर लो लगा। समझ में आ रहा है इतना कि प्राइस अपने हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ से प्राइस अपने हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ से प्राइस अपने हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है। Lower low and lower highs, simple सा कॉन्सेप्ट है। अब अगर प्राइस को स्ट्रांग होना है, क्यों स्ट्रांग होने के लिए क्या ज़रूरी है, डे टाइम फ्रेम की कैंडल हमारी कौन सी है, ये वाली कैंडल। प्राइस ने हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट दिखाई, रिजेक्शन दिखा दिया। रिजेक्शन दिखा देने के बाद में प्राइस अपने हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है एंड लो को ब्रेक कर रहा है। समझ में आया ना, इतनी चीज़ क्लियर। अब देखिए यहाँ पर एक जैसे ये हाई लगा, ये लो लगा था, एक ये हाई लगा, एक ये लो लग गया, एक ये हाई और फिर से देखिए लो। प्राइस ने जैसे ही इस कैंडल के नीचे मूवमेंट करना स्टार्ट किया तो एग्जैक्ट तो हमने ब्लैक वाली कैंडल के लो पर एंट्री नहीं ली, बट यहाँ पर हमारी जो एंट्री बनी थी वो 870.85 पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। हाँ, स्टॉप लॉस के लिए हमने जस्ट स्विंग हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस रख दिया था, 20 पैसे का थोड़ा सा फर्क लाइक ये। सो ये तो हुआ हमारा एंट्री और स्टॉप लॉस। इस रेंज को हम कर देते हैं डिलीट। एंड टारगेट के लिए सबसे पहला टारगेट जो हम लेकर के चल रहे हैं अपना आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए, कल का जस्ट हमारा डे लो का पॉइंट, यहाँ तक अगर मार्केट आती है तो एक अच्छा मूवमेंट या फिर एक अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल जाएगा। हालांकि उम्मीद पूरी है कि प्राइस अप से लेकर के यहाँ तक एक मूव दिखा देगा। ये वन परसेंट का ही मूव है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डेढ़ या दो परसेंट का मूव हमें आईसीआईसीआई बैंक को आज के दिन कम से कम दिखाना चाहिए, बिकॉज अब ये सेकेंड हाफ स्टार्ट हो चुका है एंड हमने जो अपनी एंट्री ली थी कहीं, एंड इसके बाद में जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 859 का टारगेट, ये हमारा मेन टारगेट पॉइंट होगा 859। सो अभी के लिए हम अपना मेन टारगेट जो, क्योंकि ये फर्स्ट टारगेट है 862, ये हमारा फर्स्ट टारगेट है। यहाँ पर जब मार्केट आएगी तो थोड़ा सा ऑब्जर्व करने की, प्राइस ने अपना डे लो ब्रेक किया है, वापस प्राइस अगर अपने इस वाले स्विंग को ब्रेक करती है तो नेक्स्ट सपोर्टिव एरिया जो इसका निकल के आएगा 865 का, 862 का एंड 859।
हमारा जो मेन टारगेट आज के लिए है 859 का होगा एंड हम 859 के लिए लास्ट तक वेट करेंगे। ओके, सो यहाँ पर अपनी सारी मार्किंग्स को हम लोग कर देते हैं रिमूव। हमारा entry point 870, 873.545 हमारा स्टॉप लॉस एरिया एंड 859 हमारा टारगेट पॉइंट है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, एट नाइन नाइन्टी थ्री के अराउंड का प्रॉफिट। और अब दूसरी चीज़ देखिए, एक स्टॉक के अंदर ट्रेड करने के, ट्रेड इन द सेंस के एंट्री लेने के लिए कितने तरीके हो सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपके पास एक सही स्टॉक होना चाहिए, एक सही डायरेक्शन होना चाहिए, उस स्टॉक का जो ट्रेंड है वो निर्धारित हो आपके लिए, किस दिशा में ट्रेड करना, बाइंग करनी, सेलिंग करनी। जब इतनी सी चीज़ हमको क्लियर हो जाती है उसके बाद में फिर एंट्री लेना आसान होता है। ऐसा नहीं है कि किसी भी स्टॉक में जाकर के अभी जो चीज़ हम बताएंगे उसके थ्रू आप ट्रेड मार दो या एंट्री ले लो, ऐसा नहीं होगा। देखिए, अगर सबसे ईजी वे की हम बात करें, जिस तरह से हमने आज ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, एक लो लगा, एक हाई, अगेन ये लो, ये हाई और ये लो। हमने जो एंट्री ली थी अपनी चेंज ऑफ कैरेक्टर, मतलब चौक मॉडल के थ्रू हमने आज का अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। जैसे ही प्राइस, जैसे ही प्राइस हमारा इस वाली लेवल के नीचे आकर के ट्रेड करने लगा, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। तो चौक मॉडल में क्या होता है कि प्राइस का कैरेक्टर चेंज होता है, ये अप मूव दिखाते दिखाते अचानक से डाउन मूव, जैसे ये हाई हाई हाई, और जैसे ही प्राइस लो पर आता है यहाँ से हम लोग अपना ट्रेड ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, स्विंग के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा देते हैं। एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए नीचे की दिशा में चला जाएगा बी ओ एस के माध्यम, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर से, मतलब सिंपली अपने जो सपोर्ट्स ने फॉर्म किए उन सपोर्ट्स को ब्रेक करेगा और ये नीचे की दिशा में मूव कर देगा। आज की जो हमारी एंट्री वो चौक मॉडल के थ्रू है। चौक मॉडल का एक जो बेसिक वीडियो जिसमें हमने चौक मॉडल को बहुत अच्छी तरह से समझाया है, सो चौक मॉडल के थ्रू हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। देखिए एक बार हम आपको फिर से चौक बताते हैं कि price low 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 इस तरह से जा रहा है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है ना, ब्रेक स्ट्रक्चर्स ब्रेक हो रहे हैं। हमें वेट करना होता है स्ट्रक्चर्स के चेंज होने का, मतलब change of structure, high high and high. Simple होता है कि प्राइस में हम लोग दो बार हाइस को ब्रेक करने का वेट कर लें, कम से कम दो बार। ऐसा नहीं है कि एक ही बार प्राइस ने स्ट्रक्चर अपना चेंज किया और हमने तुरंत तुरंत अपनी एंट्री ले ली। यहाँ से दो बार होता है तो ये हाई कंफर्मेशंस होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि प्राइस ने जब फर्स्ट टाइम अपने स्ट्रक्चर को चेंज किया था तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, कर सकते बट वो थोड़ा सा रिस्की होता है, थोड़ा सा रिस्की। और अगर इसके अंदर आपको वेट करना है तो यहाँ से अपने स्ट्रक्चर्स को दो बार चेंज हो जाने दो, कैरेक्टर्स को दो बार चेंज हो जाने, चेंज हो जाने दो, फिर अपना ट्रेड आप एग्जीक्यूट। तो जिस तरह से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में मूव कर रहा था, लो एंड हाई, यहाँ पर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं रिट्रेसमेंट पर। ये कहलाता है हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर, जिसके थ्रू हमने आज अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सिंपल एक तरीका देखिए चेंज ऑफ कैरेक्टर, इसमें सिंपली हम लोग सिर्फ price action को ही देखते हैं, कैंडलस्टिक का कोई यूज़ नहीं करते। अब दूसरी चीज़, सारी मार्किंग्स को हम रिमूव कर देते हैं। अब देखिए क्या हो रहा है, हम लोग एक ट्रेंड लाइन बनाते हैं क्योंकि ये सबसे कॉमन चीज़ है, सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली। अब देखिए ट्रेंड लाइन के पास में हो क्या रहा है, प्राइस हमारा अप साइड में गया, एक मूव दिखाया एंड यहाँ पर पहुँच गया। अभी देखिए चेंज ऑफ कैरेक्टर बना नहीं है, बट प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। हमें मालूम है कि ये ट्रेंड लाइन है मेरी, ये ट्रेंड लाइन है। अब इस ट्रेंड लाइन के थ्रू अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो सिंपली ऐसा नहीं है कि एक रिजेक्शन आया आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। यहाँ पर बेयरिश स्ट्रक्चर फाउंड करो कि प्राइस आपकी लेवल पर आ जाने के बाद में, अभी हमने क्या बोला, ट्रेंड आइडेंटिफाई होना चाहिए, हमें मालूम होना चाहिए कि आईसीआईसीआई बैंक को आज के दिन हम सेल करेंगे। अब हम इसके अंदर सेल की कंफर्मेशन फाइंड करते हैं, हम बाई नहीं देखेंगे। अदरवाइज क्या होगा ना कि बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, यही नहीं क्लियर है तो हम बाई भी देख रहे हैं, सेल भी देख रहे हैं, उसमें हो जाओगे कंफ्यूज। तो क्लियर हो सेल करना है, अब ठीक है, अब हमें सेल की कंफर्मेशन इसके अंदर देखने हैं। तो दूसरा हम देख रहे हैं कि हमारी लेवल के पास में, हमारी ट्रेंड लाइन के पास में हमको कोई एक मदर कैंडल दिख जाए, कोई इंगल्फिंग कैंडल दिख जाए, कोई बेयरिश टॉप मॉडल हमें परफॉर्म करता हुआ दिख जाए, तो उसके नीचे फिर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जैसे ही प्राइस नीचे की दिशा में जाएगा हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। स्टॉक टू स्टॉक ये चीज़ें डिपेंड कर जाती हैं, स्टॉक टू स्टॉक चीज़ें चेंज हो जाती हैं, बट price action कभी चेंज नहीं होता। price action कभी चेंज नहीं होता। वो जैसे आज काम कर रहा है ऐसे ही दस साल पहले भी कर रहा था और ऐसे ही दस साल के बाद भी काम करेगा। price action कभी चेंज नहीं होता। इस चीज़ को जितना अभी तक हमने एक्सपीरियंस किया है, price action सबसे रिलायबल है। किसी भी इंडिकेटर से, किसी भी शॉर्टकट से ज़्यादा आप price action के ऊपर डिपेंड हो सकते हो। इसके ऊपर मेहनत करो, ये लाइफ टाइम साथ में रहेगी। किसी ने कोई स्ट्रेटजी दे दी, किसी ने कुछ बेच दिया आपको, वो काम करेगा, वो पाँच दस दिन काम करेगा, उसके बाद में वो काम करना फिर बंद कर देगा। price action अदर टूल्स के मुकाबले थोड़ा सा मुश्किल होता है। मुश्किल इन द सेंस कि प्रैक्टिस चाहिए, अच्छी चीज़ इतनी आसानी से नहीं मिलेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा अपना एफर्ट लगाना पड़ेगा। और जब एफर्ट लगा लोगे, आप मेहनत कर लोगे, जिस चीज़ को हम बोलेंगे उसको अगर आपने प्रैक्टिस कर ली, अगर उसको प्रैक्टिस कर ली तो ये लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा आपके पास, फिर उससे आसान कुछ रहेगा नहीं, कुछ बचेगा नहीं। अब यहाँ पर देखिए, जैसे ही मदर कैंडल फॉर्म हुई, यहाँ पर इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट वॉल्यूम के साथ मार्केट ने कर दिया, किया ना। अब आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो, तो एक तो हो गया चौक मॉडल और दूसरा हो गया हमारी ट्रेंड लाइन के थ्रू हमने यहाँ पर एक मदर कैंडल से पहले ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। ये दो तरीके हो गए। अब तीसरा पॉइंट क्या हो सकता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, अब इन मार्किंग्स को भी डिलीट कर देते हैं। थर्ड वे देखिए क्या बन रहा है हमारा यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। मूवमेंट, मूवमेंट तो काफ़ी अच्छा आ रहा है, प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहे होंगे, थ्री थाउजेंड तक पहुँच चुका है। अभी होगा, अभी मूवमेंट इसके अंदर हमें उम्मीद है कि मूवमेंट होना चाहिए। ओके, अब देखिए क्या होगा, वॉल्यूम को ऑफ कर देते हैं। प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आया, हमें क्या करना है, सेलिंग। डे टाइम फ्रेम पर मालूम है हमें सेलिंग हमें इसके अंदर करनी है। अब इसके अंदर हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। प्राइस यहाँ से क्या कर रहा है, धीरे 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 करके अप साइड में जाने की कोशिश कर रहा है। सिंपल सी चीज़, प्राइस ने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, इस जगह से अप साइड में जाने के लिए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की।
जैसे ही प्राइस जैसे ही प्राइस हमारी इस ट्रेंड लाइन के नीचे की तरफ ब्रेकआउट करने के बाद में रिट्रेसमेंट दिखाएगा, यहाँ से वही सेम चीज़, या तो हम इस जगह पर अपनी कोई एक रिट्रेसमेंट फाइंड करेंगे या फिर कोई एक मदर कैंडल, कोई इंगल्फिंग कैंडल, कोई बेयर स्टॉप कैंडल, वो कैंडल जो कि बेयरिशनेस शो करती है अपने ब्रेकआउट हो जाने के बाद में उस कैंडल का ब्रेकआउट यहाँ पर हमें करना है। अगर वॉल्यूम के साथ ऐसा होता है तो हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट कहना गलत होगा, चांसेस आर वेरी हाई कि आपका ट्रेड आपके फेवर में ही जाएगा। एक स्टॉप लॉस लगा देने के बाद में वहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। देखिए एक ही स्टॉक है लेकिन कितने तरीके बन रहे हैं यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने। अब एक फोर्थ मेथड होता है, हम किसी भी स्टॉक को उसके सेक्टर के साथ कोरिलेट करके किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। देखिए अब जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, आप यहाँ पर निफ्टी बैंक ओपन कर लो, निफ्टी बैंक, हमें इस जगह पर हमने जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया कहाँ पर किया, इस स्विंग के नीचे है ना, ये जो ब्लैक वाली कैंडल बनी इसके नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया eight seventy seven, eight seventy one point double five के आसपास। टाइम क्या था यहाँ पर ग्यारह बजे का, ग्यारह या ग्यारह पाँच का हमारा टाइम था। हम जब ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, बहुत एक तरह से कॉन्फिडेंस आपको आएगा इसके अंदर। हमने जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया ग्यारह बजे के पास में या दस बजे, ग्यारह, ग्यारह पाँच के पास में ट्रेड एग्जीक्यूट किया, उस वक्त हमारा बैंक निफ्टी क्या कर रहा था। अब देखिए ग्यारह बजे मार्केट यहाँ पर क्या कर रही है, ग्यारह प्राइस ऑलरेडी यहाँ पर भी मेरा एक स्विंग ब्रेक कर, इस जगह पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भी मार्केट एक स्विंग लगा रही है, हाई लो हाई लो, इस जगह पर भी स्विंग ब्रेक हो रहा है। एंड जब आप बैंक निफ्टी के अंदर आओगे तो यहाँ पर भी देखोगे कि स्विंग मार्केट ब्रेक कर रही है, हाई लो हाई लो, यहाँ से आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो प्राइस इस जगह पर भी देखिए अपना सपोर्ट जो रेजिस्टेंस पॉइंट उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, जो रेजिस्टेंस पॉइंट उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ से इसके सपोर्टिव एरिया मार्केट अगर इसको ब्रेक कर देती है तो मे बी चांस है कि यहाँ पर 950 के लो तक प्राइस हमारा पहुँच। ये तरीके होते हैं देखिए किसी भी स्टॉक के अंदर। अब मान के चलिए हम तो आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड कर रहे हैं, अब इसी की जगह पर हम कोई भी एक स्टॉक का एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हमें सेम सेगमेंट की अगर हम बात करें तो हमें नहीं मालूम है कि इसके अंदर हमें बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। डे टाइम फ्रेम पर इसको एक बार हम लोग चलिए एनालाइज कर लेते हैं। डे टाइम फ्रेम पर यहाँ क्या हो रहा है, नहीं ये स्टॉक अपना लेवल पर ही नहीं है, क्योंकि अगर हमें इसको ट्रेड करना होता तो ये एक तो सपोर्ट पॉइंट ये बन रहा था एंड एक तो ये है, ये सपोर्ट पर है ही नहीं इस वक्त। और कुछ अगर सपोर्ट्स हम देख रहे हैं तो ये ब्लैक वाली कैंडल निकल के आ रही है। हाँ, सेलिंग अगर हमें करनी है तो हम इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे ही करेंगे, ये जो बड़ी वाली कैंडल है ना इसके नीचे ही ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। तो कुल मिलाकर के एक्सिस बैंक पहली चीज़ तो हमारी वॉच लिस्ट में है नहीं, अगर होता भी तो शायद हम इसको ट्रेड नहीं कर पाते क्योंकि ये लेवल पर नहीं है। चलिए सिंपल वे में अगर हम मान के चलते हैं कि अगर एक्सिस बैंक को हमें शॉर्ट करना होता तो हम किस तरह से करते। टाइम क्या था यहाँ पर बैंक निफ्टी के अंदर हमारा ग्यारह बजे का, ग्यारह बजे के पास में हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना था। अब यहाँ पर भी हमें देखना है कि अगर एक्सिस बैंक को सेल करना है और सेक्टर को कोरिलेट करते हुए अगर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है तो हम किस तरह से करेंगे। तो एक तो मेरे पास ये एक ट्रेंड लाइन बन गई। अब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मार्केट कब कर रही है, ग्यारह बजे, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी सेम चीज़ हुई ना, ग्यारह बजे यहाँ पर भी ब्रेकआउट हुआ, ग्यारह ग्यारह पाँच, और बैंक निफ्टी के अंदर भी आपका ग्यारह ग्यारह पाँच में यहाँ पर भी सपोर्ट टूट रहे हैं और इस जगह पर भी सपोर्ट टूट रहे हैं। प्राइस में आप डे हाई मार्क कर लो, ये हो गया हमारा डे हाई। अब डे हाई के पास में हमें सीधे सीधे तो शॉर्ट सेलिंग करनी देनी है। अब मालूम है कि ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, अगर शॉर्ट सेलिंग करनी है तो यहाँ पर हम लोग को एक मदर कैंडल फॉर्म कर लें। तो यहाँ पर देखिए एक मदर कैंडल हमको मिल गई। अब ग्यारह बजे के पास में देखिए आपको अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, क्योंकि सेक्टर से भी आपको कंफर्मेशंस मिल रही हैं और सेम टाइम पर प्राइस अपना डे हाई पर पहुँचने के बाद में मदर कैंडल का लो ब्रेक कर रहा है। ट्रेड मारो आप। ये कुछ तरीके होते हैं। देखिए एक ट्रेड के अंदर एंट्री लेने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं। कुछ चीज़ ऐसी हैं, देखिए कल सात बजे क्लास थी अपनी एक, तो उसमें फिबोनाची को ड्रॉ करना हम समझा रहे थे फिबोनाची के थ्रू। तो फिबोनाची में बहुत सारे ऐसे रिटर्न पॉइंट्स होते हैं, रेजिस्टेंस के या रिट्रेसमेंट के पॉइंट्स होते हैं जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसके अलावा एंट्री लेने की जो टेक्निक्स होती हैं, प्रीवियस डे का हाई पॉइंट और प्रीवियस डे का लो पॉइंट, ये दो ऐसी जगह हैं। इस जगह पर अगर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो कन्फर्मेशंस लेने के बाद में, तो भी ट्रेड्स की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हैं कि वो आपके फेवर में जाएगा। अब जैसे आईसीआईसीआई बैंक, इसको हम ट्रेड करें ना अभी, अब आप कुल मिलाकर के देखोगे तो कल की वो कैंडल जिसने हाई लगाया है वो ये वाली कैंडल है नाइन थर्टी फाइव की। यहाँ पर वॉल्यूम्स भी देखिए आपको इंक्रीजिंग वे में दिखाई पड़ेंगे कि यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। कल के हाई से एंड आज के एंट्री प्राइस से जब आप कंपेरिजन करोगे तो देखोगे कि कल के हाई के पास से ही कहीं ना कहीं अपना ट्रेड एग्जीक्यूट है। दूसरी चीज़ एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे इंडिगो है। इंडिगो में देखिए हम प्रीवियस डे का जस्ट हाई मार्क कर लेते, ट्रेड एग्जीक्यूट ही हमें करना है प्रीवियस डे के हाई के पास से। लेकिन एक बार हम फिर से आपसे बोल रहे हैं कि जस्ट किसी भी स्टॉक का हाई लो देख करके हम लोग एंट्री नहीं लेते। इसके लिए हमें चाहिए इंडिगो के अंदर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो प्रॉपर एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन अपने पास हो, प्रॉपर उस ट्रेड की एनालिसिस अपने पास हो, डे टाइम फ्रेम के प्राइस की एनालिसिस अपने पास हो। अब हमें करना है ट्रेड एग्जीक्यूट। अब डे हाई के पास से हम लोग यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आपको बहुत अच्छे अच्छे मौके मिलेंगे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के। ये सारे के सारे, अब जैसे प्रीवियस डे हाई है, आपको एक एग्जांपल ले, ले लेते हैं प्रीवियस डे लो का। देखिए जैसे ये क्या है, इन्फोसिस है। इन्फोसिस में कल का जस्ट लो आप मार्क कर लो। कल का अगर लो है मेरा तो ये वाला पॉइंट है, ये मेरा कल का लो पॉइंट है। देखिए इन्फोसिस के अंदर कल के लो को ब्रेक करके मार्केट कहाँ जा रहा है, और अभी मार्केट चल रही है, अभी बंद नहीं हुई है, और मे भी चांस है कि प्राइस अपना ये वाला स्विंग ब्रेक करके और नीचे की तरफ चली जाए। समझ में आ रहा है ना? देखिए एक ही स्टॉक के अंदर कई सारे वे हो सकते हैं अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने के। कोई भी बेरिश कैंडल या फिर अगर बाई करना तो बुलिश कैंडल देख करके वहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। एंट्री इतना बड़ा प्रॉब्लम, इतनी बड़ी कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। हाँ, एंट्री लेने से पहले का जो प्रोसेस है उसमें अगर कुछ गड़बड़ी हुई तो एंट्री लेना ही सबसे <laughs> बड़ी प्रॉब्लम है। एंट्री लेने के पहले का जो प्रोसेस उसको कंप्लीट कीजिए, एंट्री के फॉर्मेट्स पर उसके बाद में ध्यान दीजिए, फोकस कीजिए, आसान हो जाएगा, काम आसान हो जाएगा आपका।
एंड एक सबसे सिंपलेस्ट वे होता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का higher highs and higher lows से। जैसे यहाँ पर देखिए प्राइस सिंपल वे में higher highs and higher lows लगा रहा है। Higher high higher lows, higher high higher lows, higher high higher lows, तीन चेक पॉइंट्स बन रहे हैं जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये आती है कि जब मार्केट ट्रेंडिंग होगी, हालांकि इस तरह के स्टॉक्स अगर हम लोग पहले से डिसाइड करके रखें या पहले से सिलेक्ट करके रखें तो काम आसान हो जाएगा। अब रनिंग मार्केट में सब कुछ करना तो दौड़ भाग हो जाती है, फिर कुछ समझ में नहीं आएगा आपको। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीन पॉइंट्स बन रहे हैं। अब देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों को अगर हम मार्क करते हैं तो देखिए एक फर्स्ट ये, आप रिट्रेसमेंट पर यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो इस जगह से। फिर से जब प्राइस आपका अप साइड की तरफ ब्रेकआउट मारेगा, ब्रेकआउट रिट्रेसमेंट पर यहाँ पर अपनी एंट्री के कंफर्मेशन लो। अगर प्राइस यहाँ से शॉर्ट हो रहा है तो फिर हो जाने दो उसको, हमें शॉर्ट नहीं करना है। अगर बाई का व्यू है तो फिर हम शॉर्ट नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पर आपको आपके एंट्री के कंफर्मेशन मिल रहे हैं, आप फिर से अपना ट्रेड मारो। अगेन देखिए प्राइस का मूवमेंट हम देखेंगे अप साइड की तरफ, फिर से जैसे ही प्राइस इस जगह पर आएगा हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे अप ट्रेंड के लिए। सिंपल वे में एसएमसी की लैंग्वेज में इसको बोला जाता है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। और जब मार्केट अपने स्ट्रक्चर्स को चेंज करने लगती है, मतलब अपने सपोर्ट पॉइंट्स को नीचे की दिशा में ब्रेक करने लगती है, तो इसको बोलते हैं चेंज ऑफ कैरेक्टर। हाई लगा देने के बाद में मार्केट फिर यहाँ से आपकी डाउन साइड की तरफ करती है। इस जगह पर क्या हुआ है, मार्केट ने अपने कैरेक्टर्स को चेंज किया। मतलब सिंपल वे में देखिए प्राइस एक रेजिस्टेंस बना रहा था, रेजिस्टेंस बन जाने के बाद में प्राइस अगेन एंड अगेन अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करता चला जा रहा था अप साइड की तरफ। ओके, अब यहाँ से हमें क्या करना है, बाई। ये देखिए एक मदर कैंडल फॉर्म हुई। अब अगर इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट हमें अप साइड की तरफ देखने को मिल जाता तो हम ट्रेड मार देते, बट यहाँ से क्या हुआ, मार्केट ने अपने मदर कैंडल का ब्रेकआउट नहीं किया और यहाँ से अपने कैरेक्टर्स को चेंज कर दिया डाउन साइड में, मतलब प्राइस हमारी रेंज के अंदर आ गया। और फिर से देखिए प्राइस रेंज के अंदर आ गया। अब यहाँ से इसको ब्रेक करने चाहिए सपोर्ट, तो देखिए लगातार यहाँ से मार्केट में सपोर्ट ब्रेक कर रही है। फिर से देखिए ये जो सपोर्ट हमने मार्क किए थे, मार्केट एग्जैक्ट उस सपोर्ट, बहुत सिंपल सिंपल यूनिक, बिना किसी कंफ्यूजन के, बिना किसी हार्डवर्क के, हार्डवर्क इन द सेंस कि इतनी प्रैक्टिस आप करिए कि लाइव मार्केट में फिर आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो, है ना। प्रैक्टिस करो, आसान हो जाएगा काम करना। आई होप कि जितनी भी चीज़ें भी हमने समझाई आपको क्लियर हुई होंगी। आई थिंक आज के लिए <laughs> इतना काफ़ी है। एंड ट्रेड हमारा चल रहा है, फोकस करते हैं हम लोग अपने ट्रेड के ऊपर। एंड आईसीआईसीआई बैंक को वापस देखते हैं। ओके, आपको बड़ा मूव तो हमें नहीं लग रहा कि कोई बहुत बड़ा मूव अब होगा, तो यहाँ से अब एग्जिट कर लेना ही सही है अपने लिए। सारी क्वान्टिटीज़ अपनी निकल गई हैं। पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। 453.30 का मतलब आज नो प्रॉफिट नो लॉस पर हम लोग हैं। करीब थ्री हंड्रेड रुपीज़ की हमारी यहाँ पर ब्रोकरेज जाएगी, ले देकर यहाँ पर हमें सौ या शायद डेढ़ सौ रुपये का प्रॉफिट मिलेगा। <laughs> तो पूरे दिन वेट कर देने के बाद में हमें यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे, ठीक है। लेकिन एक सेटिस्फेक्शन ये भी होना चाहिए कि जो अपनी एनालिसिस थी वो एनालिसिस मार्केट ने सही साबित की। स्टॉप लॉस हमारे लास्ट तक स्टॉप लॉस हमारा सेफ रहा, टारगेट हमें आज नहीं तो कल मिल जाएगा। सो ओके, सो आई होप कि वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर समझ में आया होगा, पसंद आया होगा, कुछ ना कुछ आपने इसे सीखा होगा। Thanks and we will meet again.